हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल dasacademy में। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग general science के टॉप 50 क्वेश्चन के बारे में discuss करेंगे, जो आने वाले हर एक exam के लिए फ़ायदा होगा। देखिए फ्रेंड्स, जो हम लोग खुद से पढ़ते हैं और अगर हम लोग video देख के पढ़ते हैं तो हम लोग को बहुत ही ज़्यादा याद रहता है, और हम लोग खुद से पढ़ते हैं तो वो याद नहीं रहता है। तो इसीलिए हम लोग डेली प्रैक्टिस करेंगे और I hope हम एक हज़ार से पंद्रह सौ क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे। तो आप अगर आप चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को subscribe कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर दबाएं, क्योंकि, क्योंकि आज से हम लोग रोज़ video अपलोड करते रहेंगे। तो चलिए देरी न करते हुए हम लोग आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि कार्य का मात्रक क्या है। ठीक है, तो कार्य का मात्रक आपको बताना है। तो कार्य का जो एसआई मात्रक होता है वो आपका जूल हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष मात्रक है। तो देखिए, प्रकाश वर्ष जो होता है वो हम लोग का दूरी का मात्रक होता है और ये लॉन्ग डिस्टेंस मापने के लिए यूज किया जाता है। तो प्रकाश वर्ष मात्रक है किसका? दूरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? ठीक है, यहाँ पे आपको चार को ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको बताना है जड़त्व का माप क्या है। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी, द्रव्यमान। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, देखिए यहाँ पर चार गो फिजिकल क्वांटिटी दिया गया है, इसका आपको ऐसा मात्रक में आपको मिलान करना है। तो सबसे पहले बात करें उच्च वेग। ठीक है, तो उच्च वेग का हमारा जो ऐसा मात्रक होता है मैक होता है, तो ए का हमारा वन हो जाएगा। तरंग दैर्ध्य का क्या होता है? एंगस्ट्राम होता है ऐसा मात्रक, तो इसका टू हो जाएगा। दाब का हम लोग का क्या होता है? पास्कल होता है ऐसा मात्रक, तो इसका भी थ्री हो जाएगा। और ऊर्जा का क्या होता है? जूल होता है। तो इस तरह आपको याद रखना है ऐसा मात्रक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपका चार फिजिकल क्वांटिटी दिया गया, इसमें भी आपको ऐसा मात्रक का मिलान करना है। तो देखिए हमारा जो ऑप्शन ए है जूल है, तो जूल किसका ऐसा मात्रक है? तो कार्य का। ठीक है, तो ये आपका ए थ्री हो जाएगा। एम्पियर किसका ऐसा मात्रक है? तो धारा का, तो एम्पियर का वन हो जाएगा धारा। वाट किसका ऐसा मात्रक है? तो ये सामर्थ्य का। ठीक है, तो सामर्थ्य का ऐसा मात्रक क्या है? वाट। वोल्ट किसका ऐसा मात्रक है? तो ये विभवांतर का। और कैलोरी किसका ऐसा मात्रक है? तो उष्मा का। तो ये आपको इस तरह याद रखना है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, इसमें भी आपका चार गो फिजिकल क्वांटिटी दिया गया है, इसका आपको ऐसा ऐसा मात्रक में मिलान करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं त्वरण। ठीक है, तो त्वरण का हम लोग का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो देखिए त्वरण का जो हम लोग का ऐसा मात्रक होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, तो ये हमारा चार सही हो जाएगा। बल का क्या होता है? तो बल का हम लोग का न्यूटन होता है। ठीक है, आवेग का क्या होता है? तो आवेग जो होता है हमारा, तो आवेग का हमारा ऐसा मात्रक क्या होता है?
तो आवेग का हमारा ऐसा मात्रक क्या हो जाएगा? ऑप्शन इसमें देखिए आवेग का हो जाएगा टू न्यूटन सेकेंड। और कृत कार्य, तो कार्य का हमारा ऐसा मात्रक क्या होता है हमारा जूल, ठीक है। तो इस तरह आपका यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, ठीक है। समय का मात्रक कौन सा नहीं है, इसमें से आपको चार गो ऑप्शन देख के आपको बताना है। तो देखिए जो अधिवर्ष होता है वो आपका समय का मात्रक होता है। चंद्रमा भी आपका समय का मात्रक होता है, क्योंकि आप लोग जब पुराने ज़माने में कुछ कैलेंडर नहीं आया था तो चंद्रमा में हम लोग समय मापते थे। देखिए प्रकाश वर्ष जो है, प्रकाश वर्ष हम लोग अभी पहले क्वेश्चन में देख लिए, ये दूरी मापने के लिए यूज किया जाता है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी प्रकाश वर्ष, ये आपका समय का मात्रक नहीं है। नेक्स्ट हमारा पार्सेक इकाई है, तो पार्सेक हमारा किसका इकाई मात्रक है, ठीक है। तो ये आपको बताना है। तो जो आपका दूरी होता है, ठीक है, दूरी, दूरी का आपका ऐसा मात्रक क्या होता है? पार्सेक। दूरी को भी ऐसा मतलब पार, पार्सेक से नापते हैं, ठीक है। तो दूरी पार्सेक इकाई है दूरी की। नेक्स्ट है आपका, देखिए आपको यहाँ पर चार गो ऑप्शन इसमें आपको मिला के दे दिया गया है, लेकिन इसमें से कौन सा एक मिलान है जो आपका सही नहीं है। तो देखिए इसका जो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D Celsius. सेल्सियस हम लोग उष्मा की इकाई, उष्मा की इकाई हम लोग क्या है, उष्मा की इकाई हम लोग पढ़े हैं केल्विन होता है, ठीक है। तो उष्मा की इकाई हम लोग का केल्विन होता है। तो ये यहाँ पर सेल्सियस दिया हुआ उष्मा की इकाई, तो ये सही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखिए डेसिबल जो होता है ध्वनि की प्रबलता की इकाई होता है, ये सही है। अश्वशक्ति जो होता है आपका शक्ति की इकाई, ये भी सही है। समुद्री मील ये नौ संचालन की दूरी की इकाई, तो ये भी सही है। लेकिन उष्मा की इकाई हमारा हमारा क्या होता है? केल्विन होता है, तो इसलिए ये सही नहीं है। नेक्स्ट हमारा ल्यूमेन किसका मात्रक है, ठीक है। तो ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? तो ज्योति फ्लक्स का आपका ल्यूमेन मात्रक होता है। इसमें आपका सब एसआई मात्रक दिया हुआ इस टॉपिक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूरी किसकी एसआई इकाई का नाम है, ठीक है। क्यूरी, तो देखिए क्यूरी जो होता है वो आपका रेडियो एक्टिव धर्मिता का एसआई मात्रक होता है, ठीक है। तो क्यूरी किसकी इकाई है? तो रेडियो एक्टिव धर्मिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का मात्रक क्या है? तो हम लोग पिछले क्वेश्चन में पढ़ लिए कि दाब का जो एसआई मात्रक होता है वो आपका किसका होता है? पास्कल होता है, ठीक है। तो दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंडला, कैंडेला का मात्रक क्या होता है, ठीक है। कैंडेला मात्रक किसका मात्रक है कैंडेला? तो इसका राइट आंसर है हमारा ज्योति तीव्रता, ठीक है। ज्योति तीव्रता को ऐसा मात्रक कैंडेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूल निम्नलिखित में किसकी इकाई है? देखिए आपका क्वेश्चन रिपीट हो रहा है इसलिए आपको आना चाहिए। तो जूल है आपका ऊर्जा का, तो ऊर्जा का ऐसा मात्रक हमारा जूल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मा, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी?
तो मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति आपका 1971 में लागू की गई थी, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते हैं? तो खाद्य ऊर्जा को हम लोग कैलोरी में मापते हैं, ठीक है, तो इसका ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? तो विद्युत मात्रा की इकाई हम लोग किसमें मापते हैं? तो हम लोग एम्पियर में मापते हैं, ये सभी को आता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? ठीक है, तो लेंस की जो शक्ति होती है उसको हम लोग डायोप्टर में मापते हैं, तो इसका ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग किया जाता है? ठीक है, डेसिबल जो होता है किसे मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा वातावरण में ध्वनि। तो देखिए ध्वनि का जो ऐसा मात्रक होता है वो डेसिबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्पियर क्या नापने के लिए इकाई है? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, जो करंट है उसको मापने के लिए एम्पियर का यूज किया जाता है, मतलब करंट का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंग प्रत्यास्था गुणांक का ऐसा मात्रक क्या है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है हमारा न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो यंग प्रत्यास्था गुणांक का ऐसा मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर है, ठीक है, newton per metre square. Next question है, निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमेय सूत्र नहीं है? ठीक है, तो जो बीमा सूत्र होता है आपका, जैसे एम एल, ठीक है, इस तरह करके हम लोग जो बीमा सूत्र लिखते हैं, इसमें आपको बताना है कि चार गो ऑप्शन दिया गया, इसमें किसका दो जो बीमा सूत्र होता है वो समान नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बल एवं दाब। ठीक है, तो इसका बीमा सूत्र हमारा सही नहीं होता है। बाकी कार्य और ऊर्जा ये भी आपका सही होता है, मतलब एक ही सेम होता है, भार और बल का ये भी सही होता है, मतलब सेम होता है, और आपका आवेग एवं समय का भी सेम होता है, लेकिन बल एवं दाब का सेम नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खगोलीय इकाई संबंधित है। ठीक है, तो खगोलीय इकाई किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। ठीक है, तो सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी खगोलीय इकाई संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है? आपको बताना है, चार को ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपका वेक्टर क्वांटिटी कौन सा है। ठीक है, तो इसका हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बल। तो बल हमारा वेक्टर क्वांटिटी है, बाकी सब आपका स्केलर क्वांटिटी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है, मतलब कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी द्रव्यमान। बाकी आपका सब कुछ, सब, सब कोई आपका सदिश राशि होता है, मतलब वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो द्रव्यमान जो होता है हमारा अदिश राशि होता है, ठीक है, मतलब स्केलर क्वांटिटी। नेक्स्ट हमारा है अदिश राशि है, ठीक है, आपका अदिश राशि आपको बताना है, स्केलर क्वांटिटी कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऊर्जा, ठीक है, जो ऊर्जा होता है ये हमारा स्केलर क्वांटिटी होता है, मतलब अदिश राशि होता है, बाकी सब आपका वेक्टर क्वांटिटी होता है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है, ठीक है। तो देखिए जो सदिश राशि है हमारा ऑप्शन ए संवेग, तो ये संवेग एक अदिश सदिश राशि है, मतलब वेक्टर क्वांटिटी है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है, ठीक है, मतलब कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हमारा आयतन, जो आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, वो आपका वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ये अदिश राशि होता है। बाकी जो आप, आप, आपका ऑप्शन दिख रहा है ये ऑप्शन बाकी आपका सब सदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में सदिश राशि है, चार को ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको बताना है कि सदिश राशि कौन सा है। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए वेग, जो वेग होता है वो आपका सदिश राशि होता है, बाकी जो आपका द्रव्यमान, समय और लंबाई ये आपका अदिश राशि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक व्युत्पन्न परिमाण नहीं है, ठीक है, व्युत्पन्न परिमाण नहीं है। तो इसका राइट आंसर है हमारा द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान हमारा व्युत्पन्न परिमाण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है त्वरण ज्ञात करने के लिए सही सूत्र क्या है। तो देखिए जो हमारा त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है, v minus U by T, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है। तो इसका राइट आंसर है हमारा द्रव्यमान। तो संवेग और वेग के अनुपात में हमारा द्रव्यमान प्राप्त की जाती है, ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो एम एल टी पर पावर माइनस टू ये किसका अनुरूप है, मतलब जो विमा होता है तो ये किस फिजिकल क्वांटिटी का विमा सूत्र है। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए। तो बल का हमारा विमा सूत्र क्या होता है, एम एल टी का माइनस टू पावर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलन का आवर्तकाल क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए कम हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको देख लेना, देख लेना है अच्छा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर हमारा कम हो जाएगा। ठीक है, तो वेग क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसका आपका चार ऑप्शन दिया गया है, इसका आपका क्या सही होगा? तो इसका राइट आंसर है हमारा गतिज गतिज ऊर्जा में चार गुना में परिवर्तित हो जाएगा। मतलब आपका गतिज ऊर्जा क्या होता है? One by two M V square. ठीक है, एम we square होता है। तो जो उसका वेग होता है भी, इसको अगर दोगुना कर दिया जाए तो इसका हम लोग का क्या हो जाएगा? तो भी का अगर दो, दोगुना कर दिया जाएगा तो टू भी हो जाएगा, और इसका हम लोग स्क्वायर कर देंगे तो फोर हो जाएगा, तो इसीलिए हम लोग का चार गुना हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा, किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तन रहता है। ठीक है, मतलब भार में परिवर्तन होता है और द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होता है, तो इसीलिए अंतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर बाह्य बल सक्रिय ना हो, यह किसका नियम है? तो इसका हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? न्यूटन का प्रथम नियम। ठीक है, जो न्यूटन ने प्रथम नियम दिया था उसी के अनुसार ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी असंतुलित असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बल के अनुक्रमानुपाती। ठीक है, तो बल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो किसी असंतुल असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही क्वेश्चन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ये आपका रेगुलर वीडियो अपलोड होती रहेगी, आप हमारे साथ बने रहिए। इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपके कितने क्वेश्चन बनते हैं टोटल में आपको कमेंट में बताना है, और अगर कोई भी क्वेश्चन में डाउट है और किसी भी प्रकार के क्वेश्चन में डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, वहाँ से आपको जवाब मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।